IPL Super Sunday में खेले गए पहले मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलूर को 19 रनों से हरा दिया तो दूसरे मुकाबले में Kings 11 पंजाब ने चिन्नाय सूपर किंग्स को 4 रनों से मात दे दी IPL में रविबार को दो मुकाबले खेले गए पहला मुकाबला बैंगलूरू के M. चिन्ना स्वामी स्टेडियम में राजस्थान रॉयल्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलूर के बीच खेला गया टॉस बैंगलूर ने जीता और राजस्थान को पहले बल्लेबाजी करने का नियोता दिया पहले बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान ने निर्धारित 20 ओवरों में 4 विकेट के नुकसान पर 217 रन बनाए राजस्थान की तरफ से सबसे ज्यादा रन संजू सैमसन ने बनाए संजू सैमसन ने 45 गेंदू पर 10 चकों और 2 चौकों की मदद से ताबर तोड नाबाद 92 रन बनाए लक्षे का पीछा करने उत्री बैंगलोर 20 ओवरों में 6 विकेट के नुकसान पर 198 रन ही बना सकी और राजस्थान ने मैच 19 रनों से जीत लिया बैंगलोर की तरफ से सबसे ज्यादा रन उसके कप्तान विराट कोहली ने बनाए विराट कोहली ने 30 गेंदो पर 2 चकों और 7 चकों की मदद से 57 रन बनाए बैंगलोर के खिलाफ 45 गेंदो पर 10 चकों और 2 चकों की मदद से नाबाद 92 रन बनाने वाले संजू सैमसन मैन ओफ दा मैच रहे IPL का दूसरा मुकाबला मोहाली के IS बिंदरा स्टेडियम में किंग्स 11 पंजाब और 49 सूपर किंग्स के बीच खेला गया टॉस चेंदनाई ने जीता और पंजाब को पहले बल्लेबाजी करने का ने उता दिया पहले बल्लेबाजी करते हुए पंजाब ने निर्धारित 20 ओवरों में 7 विकेट के नुकसान पर 197 रन बनाए पंजाब की तरफ से सबसे ज्यादा रन क्रिस गेल ने बनाए प्रिस गेल ने 33 गेंदों पर 4 छकों और 7 छकों की मदद से 63 रन बनाए लक्षे का पीछा करने उतरी चन्नाई 20 ओवरों में 5 विकेट के नुकसान पर 193 रन ही बना सकी और पंजाब ने मैच 4 रनों से जीत लिया चन्नाई की तरफ से सबसे ज्यादा रन उसके कपतान महंदर सिंग धोनी ने बनाए धोनी ने 44 गेंदो पर 5 छकों और 6 चकों की मदद से ताबर तोड नाबाद 89 रन बनाए चन्नाई के खिलाफ 33 गेंदो पर 4 छकों और 7 चकों की मदद से 63 रन बनाने वाले क्रिस गेल मैन ओफ दा मैच रहे पॉइंट स्टेबिल की टॉप चार टीमों की बात करें तो हैदरबाद 6 पॉइंट के साथ पहले 4 पॉइंट के साथ पंजाब दूसरे, 4 पॉइंट के साथ चिननाई 30 रे और 4 पॉइंट के साथ राजस्थान 4 नंबर पर है वहीं पिछले साल की चैंपियन मुंबई तीन मैचों में बिना किसी पॉइंट्स के आठवे और सबसे आखरी नंबर पर है Bureau Report, Go News